Aslamualaikum, welcome to my video. मैं हूं Umair Mughal और आज हम यहां पर first year statistic chapter three question number three point two यहां पर हम डिस्कस करेंगे। सो स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमारे पास पांच स्टूडेंट्स के तीन सब्जेक्ट में डिफरेंट मार्क्स यहाँ पर गिवन हैं। हमने यहाँ पर Arithmetic mean ऑफ हिस्ट्री के subjects, arithmetic mean of stat subject, arithmetic mean of economic subject find करना है और एंड में हमने बताना है कि कौन से सब्जेक्ट्स में level of knowledge is high है, क्योंकि उसने क्वेश्चन में in which subject is the level of knowledge is highest पूछा है। तो हम यहाँ पर इसका मीन फाइंड करेंगे और उसके बाद ये बताएंगे किस सब्जेक्ट में कितने ज़्यादा Arithmetic mean के हिसाब से कौन से सब्जेक्ट में level of knowledge is high है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास पांच स्टूडेंट्स हैं और तीन सब्जेक्ट्स में डिफरेंट डिफरेंट मार्क्स हमारे पास गिवन है। हिस्ट्री के सब्जेक्ट थे, हमने यहाँ पर ये हमारे पास एक्स एज्यूम कर लें और इसको हमने समीशन एक्स निकालना है। Arithmetic mean का फार्मूला आप जानते हैं, समीशन एक्स बाई एन होता है। <clears throat> तो हमने यहाँ पर समीशन ऑफ हिस्ट्री सब्जेक्ट निकाल कर और हमारे पास नंबर ऑफ़ वैल्यूज़ यहाँ पर फाइव हैं, तो यहाँ पर summation x by N one seventy eight और ये फाइव स्टूडेंट्स हैं तो यहाँ पर फाइव के साथ डिवाइड कर देंगे तो ये हमारे पास thirty five point six answer आ गया है। इसके बाद हमने स्टैट्स के सब्जेक्ट की क्वेश्चन, स्टैट्स के सब्जेक्ट के भी इसी तरह यहाँ पर अर्थ समीशन निकालना है। उसके बाद इसको वैल्यू वैल्यूज़ को फार्मूले में पुट करेंगे, उसके बाद फोर्टी फोर पॉइंट सिक्स इसका आंसर आ जाता है। इसी तरह इकोनॉमिक्स के सब्जेक्ट के मार्क्स को भी समीशन करेंगे, उसके बाद इसके Arithmetic mean के फार्मूले में वैल्यू को पुट करेंगे, उसके बाद ये फोर्टी फाइव पॉइंट सिक्स आ जाएगा। अब आपको नज़र आ रहा है कि थर्टी फाइव पॉइंट सिक्स है और फोर्टी फाइव पॉइंट सिक्स से छोटा है, फोर्टी फोर पॉइंट सिक्स है तो ये फोर्टी फाइव पॉइंट सिक्स से छोटा है। तो हमारे पास ये साफ नज़र आ रहा है इकोनॉमिक्स के सब्जेक्ट में फोर्टी फाइव पॉइंट सिक्स जो है वो इन दोनों से बड़ा है। तो हम यहाँ पर इसमें बता देंगे economics is the subject which have highest level of knowledge. उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। आगे जो Arithmetic mean के जो क्वेश्चंस हैं वो आपने खुद सॉल्व करने हैं ताकि आपको भी सॉल्व करने आएँ। अगर आपको कोई भी मसला हो तो आप मुझे comment में बता सकते हैं, वो मैं क्वेश्चन आपको सॉल्व करके वीडियो अपलोड कर दूंगा। और मुझे बताएं कि अगर मैं यहाँ पर क्वेश्चन हर क्वेश्चन को सॉल्व करूँ तो वो ठीक रहेगा या किसी एक मेथड से जो क्वेश्चन सॉल्व होता है वो आपको बता दूँ और बाकी आपको ख़ुद करने के लिए कहूँ, तो अगर आप वो कर लेंगे तो मुझे आप बता दें ताकि आपको ख़ुद भी क्वेश्चन सॉल्व करना। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करें, comment करें और शेयर करें। And thank you so much.